अगर आप अपने जीवन में खुस हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके जीवन में सब कुछ ठीक हैं बलकि इसका मतलब तो ये हैं कि आपने दुखों से उपर उठकर जीना सीख लिया हैं खुसी के लिए काम करोगे तो खुसी नहीं मिलेगी लेकिन खुस होकर काम करोगे तो उस कारिय में सफलता और खुसी दोनों मिलेगी अगर इनसान कुछ सीखना चाहे तो उसकी प्रते गलती उसे कुछ ना कुछ सीखाई देती है इसका मतलब ये नहीं कि इनसान जीवन पर गलती करे और कहे कि मैं सीक रहा हूं अगर लगने लगे कि लक्षे हासिल नहीं हो पाएगा तो अपने लक्षे को नहीं बलकि अपने प्रियास करने के तरीके को बदलना चाहिए यदि किसी बूल के कारण कल का दिन दुख बिता हुआ तो उसे बूल जाना चाहिए उसे याद कर आज का दिन भी व्यर्त नगमाए अपनी गलतियों से मिले अनभव को हमेशा याद रखे क्योंकि यही अनभव हमें दोबारा गलती करने से रोकता है अच्छे विवार वाला इंसान करोडों दिलों को जीतने की सकती रखता है इंसान गलती करके उतना दुखी नहीं होता जितना उन गलतियों को सोच कर दुखी होता है रोने से आसू भी पराय हो जाते हैं लेकिन मुस्कुराने से पराय भी अपने हो जाते हैं लोगों की छुपी हुई खूबियां सिर्फ वही दब कर रह जाती हैं जब वे सोचने लगते हैं कि लोग क्या कहेंगे इनसान एक दुकान है और जुबान उसका ताला है ताला खुलने पर ही पता चलता हैं कि वह दुकान सोने की हैं या कोईले की कहने का अंदाज हमेशा खुबसूरत रखो ताकि खुबसूरत सुनने को ही मिले दुनिया का सबसे सक्तिसाली इनसान वह होता है जो दोखा देने वाले की भी मदद करना नहीं छोड़ता है जिनकी आखें बात बात पर भीग जाती हैं वे लोग कमजोर नहीं होते हैं बलकि व अपनी मीठी जुबान से ही पैचाना जाता है वरना अच्छी बाते तो दिवारों पर भी लिखी होती हैं पर आजे तब नहीं होती जब आप गिर जाते हैं पर आजे तब होती हैं जब आप उठने से इनकार कर देते हैं